Yes, ready, three two one start. सौ योजन चौड़े विशाल समुद्र पार कर हनुमान जी आकाश में उड़ते हुए शीघ्र ही लंका नगरी के निकट जा पहुँचे। विराम। वहाँ का दृश्य बड़ा ही सुहावना था। विराम। चारों ओर तरह तरह के सुंदर वृक्ष लगे हुए थे। विराम। सुंदर सुंदर फूल खिले हुए थे। विराम। भांति भांति के पक्षी आनंद में चहक रहे थे। विराम पैरा। शीतल मंद सुगंधित हवा बह रही थी। विराम। बड़ा ही मनमोहक दृश्य था, लेकिन श्री हनुमान जी का मन इस समय प्राकृतिक छटा में बिना डूबे लंका में प्रवेश की योजना बनाने में खोया हुआ था। विराम। महावीर हनुमान जी ने सोचा कि माता सीता जी को रावण ने जिस स्थान पर छुपा कर रखा है उसका पता तो मुझे लगाना ही है और साथ ही मुझे यहाँ के बारे में अन्य आवश्यक बातें भी जान लेनी चाहिए। विराम। मुझे यहाँ पूरी सेना के ठहरने लायक स्थान, जल फल की सुविधा आदि का पता भी करना चाहिए। विराम। रावण का दुर्ग विद इन ब्रैकेट किला दूर से ही देखने पर अत्यंत दुर्गम मालूम पड़ता है। विराम पैरा। अतः युद्ध के विचार से इसकी एक एक बात का पता लगा लेना भी आवश्यक है, परंतु अपने असली रूप में और वह भी दिन के उजाले में इस नगरी में प्रवेश करना तो बहुत बड़ी भूल होगी। विराम। इसीलिए रात्रि के समय सबके सो जाने पर सूक्ष्म वेश धारण करके ही मेरा इस नगरी में प्रवेश करना उचित होगा। विराम। रात हो जाने पर मच्छर के समान अत्यंत छोटा रूप बन कर तथा मन ही मन प्रभु श्री रामचंद्र जी का स्मरण करते हुए हनुमान जी ने लंका में प्रवेश किया। विराम। चारों ओर भयानक व विकराल राक्षस राक्षसियों का पहरा था। विराम पैरा। वह नगरी बहुत अच्छी तरह से बसाई गई थी। विराम। सड़कें, चौराहे सब बहुत ही सुंदर थे। विराम। उसके चारों ओर समुद्र था। विराम। पूरी नगरी सोने की बनी हुई थी। विराम। स्थान स्थान पर सुंदर बगीचे और जलाशय बने हुए थे। विराम। हनुमान जी अत्यंत सावधानी के साथ आगे बढ़ ही रहे थे कि लंका की रक्षा करने वाली लंकिनी राक्षसी ने उन्हें पहचान लिया। विराम। उसने आगे बढ़कर हनुमान जी को डराते हुए कहा, अरे विस्मयबोधक चिन्ह, तू कौन है प्रश्नवाचक चिन्ह, जो चोर की तरह छिपकर लंका में प्रवेश कर रहा है। विराम। क्या तुझे यह पता नहीं है कि लंका में घुसने वाले चोर ही मेरे आहार हैं प्रश्नवाचक चिन्ह। इससे पहले कि मैं तुझे खा जाऊं, तू अपना सारा रहस्य बता दे कि यहाँ क्यों आया है प्रश्नवाचक चिन्ह पैरा। हनुमान जी ने सोचा कि यदि मैं इससे किसी प्रकार का विवाद करता हूँ तो शोर सुनकर बहुत से राक्षस यहाँ इकट्ठे हो जाएँगे। विराम। अतः मुझे इसे बेहोश करके आगे बढ़ जाना चाहिए। विराम। यह सोचकर उन्होंने बाएँ हाथ की मुष्टिका विदिन ब्रैकेट मुट्ठी से उस पर प्रहार किया। विराम। उस प्रहार से वह मुँह से खून फेंकती हुई बेहोश होकर पृथ्वी पर गिर पड़ी, किंतु शीघ्र ही वह पुनः उठकर खड़ी हो गई। विराम। उसने कहा, वानर वीर विस्मयबोधक चिन्ह, अब मैंने तुम्हें पहचान लिया है। विराम। तुम भगवान श्री रामचंद्र जी के दूत हनुमान हो। विराम। मुझसे बहुत पहले ब्रह्मा जी ने कहा था, त्रेता युग में हनुमान नामक एक वानर लंका में सीता जी की खोज करता हुआ आएगा विराम। तू उसकी मार से बेहोश हो जाएगी विराम। जब ऐसा हो तब समझना कि शीघ्र ही सारे राक्षसों के साथ रावण का संहार होने वाला है विराम। वीर रामदूत हनुमान विस्मयबोधक चिन्ह अब तुम निर्भय होकर लंका में प्रवेश करो विराम। मेरा परम सौभाग्य है कि ब्रह्मा जी की कृपा से मुझे परम पवित्र श्री रामदूत के दर्शन हुए। पूर्ण विराम।